हलो दोस्तों क्या हाल चाल आपके बड़ी एकदम तो आज जो हमारी discussion रहेगी वह है inventory valuation में weighted average method वैसे तो इसमें और भी बड़ी methods है फीफो हो गया और लेकिन जो स्टूडेंट को सबसरे disturb करता है और परशान करता है वह है weighted average method तो आज की यह वीडियो आपको यह सिखा देगी और एकदम perfect बना देगी आपको weighted average method को कैसे करने है बहुत ही simple है लेकिन आपको concentrate करना है सामने और देखिए जरह फटाफट से यह दे units लिखे हुआ है कितने rate के हिसाब से आए वह लिखा होता है और साथ में issue quantity मतलब हम लोगों ने इस receipts मतलब जो raw materials हमारे बास आया है उसे factory में जो issue करें for the purpose of consumption हां कि ना simple सी बात है पहले raw material आएगा यहां जो receipts है इसका मतलब है raw material आया फेक्टरी में और issue का मतलब sale नहीं है issue का मतलब है हमने इन units को consumption के लिए भीजा है हां कि ना factory में भीजा जाएगा raw material तभी तो convert होगा finished goods के लिए बिलकुल तो यह बात है तो आईए इस question के साथ साथ अब हम करें किसको solve कैसे करने है ठीक है यह देखिए यह इसका format है format सबके लिए वैसे same है लीफो आप यूज करें फीफो यूज करें या weighted average राइट सबसे पहले तो आपको डेट लिखनी है तो question में जो हमें डेट गिवन थी उस डेट के साथ से यह देखिए जो date है सबसे बहले 2nd March है और receipts जो माल हमने receive करें वह 200 units है तो रुपीस के साथ से तो ऐसा हम करेंगे अब इसको as it is जैसा question में given है उसके साथ से हम इसको record करेंगे ठीक है न तो यह देखिए आप तो जो date है वो date कितनी है date थी 2nd March सबसे पहले हम लेकिंगे 2nd March date में receipts कितने units हम लोगों ने receive करें थे quantity में लिखा हुए 200 units रेट भी given equation के अंदर रुपीज 2 तो ऐसे हमारा आउंट आ गया 400 हां कि ना यह तो बहुत सिंपल है receipts में quantity आई है हमारे पास 200 units की at the rate of rupees 2 ऐसे करके total amount हमारा हो गया 400 इश्यू हमने 2nd March को कुछ कर रहा नहीं है तो issue में nil और balance में देखना quantity कितनी है कितने के साब से 2 के साब से and final amount will be 400 ठीक है न इसके निचा आपको line डाल देंगे इसका मतलब यह दो तारीक का balance close हो गया है ठीक है उसके बाद हमें given है कि हम लोग ने 10th March को यह देखिया 10th March को और और माल receive करें 300 यह देखिए 10th March को 300 units at the rate of 2.40 यहीं बस अब आपने देखना है weighted average यहीं पर अलाग है पहले मैं डेट लिखता हूँ 10th March ठीक है कितना माल और आया है हमने कितना माल और receive कर रहे हमने receive कर रहे है 300 units at the rate of 2.40 अब आप 300 into 2.40 करेंगे तो आपका अंसर आएगा 720 लेकिन लेकिन ध्यान से देखना हम जब लीफो फीफो मेथट करते हैं तो बैलेंस में अलग से दिखाते हैं लेकिन यहां पर हमने टोटल दिखाना है कि कितनी टोटल कॉंटिटी कितनी आई है तो यह दिखिए पहले हमारे बास कित के अंदर हमें हमेशा अपनी टोटल कॉंटिटी को दिखाना है तो टोटल कॉंटिटी कैसे आई है सर 200 जो पहले के पड़े हुए थे यहां से जो आये ते सेकिंड मार्च को साथ में 10 मार्च को और माल आगे कितने युनिट्स 300 तो टोटल कॉंटिटी इस 500 यूनिट्स और ह हमें अपसर रेट किस से मल्टिप्लाइ करेंगे तो रेट के लिए हमें एक एवरेज प्राइज निकालना होता है क्या निकालना होता है एवरेज प्राइज यही सबसे इंपोर्टेंट है यह क्लियर हो गया तो आपके पांच नमबर बिल्कुल रेडी है आपके लिए एव तोटल नमबर ओफ यूनिट्स अब एवरेज प्राइज निकालने मतलब एवरेज निकालनी है आपने टोटल कॉस्ट कितनी होगी ज़रत देखो पहले जब आपने माल खरीदा था दो मार्च को दो रुपे के हिसाब से तो टोटल अमाउंट इस कितना रुपीज फोर हंड़ प्लस अभी भी तो 300 यूनिट्स और खरीद है उसकी भी तो कॉस्ट आई है कितनी 720 टोटल कॉस्ट तो ऐसे निकलेगी सर 400 पहले का अमाउंट 720 अब और जो खरीद है वो अपन टोटल यूनिट्स बता सकते हो ज़रा सामने देखे हां जी यह देखो कॉंटिडी पहले 200 यू 2.24 इकवल्स टू 2.24 यह हमारा एवरेज प्राइज आएगा यही वेटेट एवरेज प्राइज क्याल आएगा 2.24 तो अब जो कॉंटिटी में बैलन्स में जो प्राइज लिखने वाले हैं वो 500 इंटू 2.40 नहीं या 2 नहीं हमें एवरेज प्राइज निकालने क्योंकि हमन आएगा कितना 2.24 एंड और आंसर विल भी 1120 रुपे 1120 ठीक है सुडेंट्स बस बस यही समस्या है यह क्लियर तो सब कुछ क्लियर पड़े ध्यान से दुबारा में एक पर बता रहेता हूं एवरेज प्राइज आपको जरूर निकालना पड़ेगा वीटेट अवरेज में पहले का जितना का भी मेटीरियल होगा उसकी कॉस्ट मतलब उसका अमाउंट जैसे यहां पर 400 था फिर आपने दस मार्ज को और माल खरीद है कितनी कॉंटिटी 300 यूनिट्स 2.40 के साब से तो अमाउंट कितना आगया अमाउंट आगया आपका 720 तो यह 400 रुबे का जो कॉस् कर यह 300 यूनिट्स तो ऐसे करके टोटल हमारे जो यूनिट्स हो गए 500 तो ऐसे ग्यारो सो बीस अपॉन 500 अगर हम करते है तो अवरेज प्राइज निकल के आते है 2.24 तो बैलनस में जो हम कॉंटिटी लिखने वाले है जो रेट लिखने वाले वह यही लिखेंगे अवरेज इसका मतलब आज हमारे बास 10 मार्च को जो माल पड़ा है 500 उनिट्स उसका अवरेज प्राइज है 2.24 और उसके अमाउंट कितना आ गया 1120 ठीक है अब देखो अब आपको बहुत असान लगेगा नेक्स था 15 मार्च 15 मार्च को क्या हुए 15 मार्च को सर कुछ रिसीप्स नही भीज जाए कितने उनिट्स है कि इसमारे वास कितने आलेडी पड़े है 500 पड़े है इसमें से इशू करेंगे कितने उनिट्स तो इशू में लिखेंगे कितने है 250 रेट हमेशा अवेसे रहेगा हाँ कि ये नए 4, ऐसे करके हमारा अंसर आजाएगा 560, अमाउंट हीतना आजाएगा 560, तो बैलेंस कितना बजिया, इस 500 जो हमारे बास बैलेंस बढ़ा हुआ था, उसमें से इशु तो कितने हो गए, 250 उनिट्स, तो अभी भी कितने यूनिट्स बचे हो हमारे बास, 250 है ना, 500 बढ़ा था, 200 इशु हो गए, तो बचे भी कितने बैलेंस में, 250, एवरेज बैस कितने है अभी भी, 2.24, तो ऐसे आपका अंसर आजएगा 560, यह आपका बैलेंस अमाउंट आएगा, इशु करने के बाद, ठीक है चुडेंट्स, देखो कितना इजी है, अब 15th मार्च के बात देखते है 18th मार्च को हमने फिर से कुछ रिसीट करी है, माल और खरीद है, कितने यूनिट्स, 250 यूनिट्स at the rate of 2.60, डेट है हमारी कितने, 18 पार्च, 18 मार्च को माल और खरीद है, इसलिए रिसीट्स में लिखा जाएगा, कितने यूनिट्स है, 250, कॉंटिटी में, रेट है उसका 2. 2.60, तो आंसर आएगा आपका ये 650, अब फिर से वही बैलन्स में क्या दिखाओगे, उपर वाली बात ही, बताओ जरा, हमारे पास ओल्रेडी माल कितना पड़ा हुआ था, बैलन्स में देखो, 250 ये रा, और कितना पर्चेस कर लिया, 250, तो टोटल कॉंटिटी तो हो गई हम 500, इंटू रेट, फिर से सार अवरेज प्राइस निकालना पड़ेगा, मैंने बोला बिल्कुल, फिर से अवरेज प्राइस निकालोगे, तभी बैलन्स में लिक पाएंगे, आओ जरा निकाले अवरेज प्राइस, ये लेखो, अवरेज प्राइस कैसे निकलेगा, जरा सब्सक्राइब माल पड़ाता है कि अमांट पने में ओर सब्सक्राइब और चेसान ॉनिट उसकी कॉस्ट कितनी है 650 बड़े ध्यान से देखो आप यहां देखो 560 को अल्रेडी अमाउंट था यह 560 और कितने 18 मार्च को अमने और माल खरीद है जिसकी कॉस्ट कितनी है 600 बचास टोटल कॉस्ट कैसे बनेगी 560 जो बैलेंस के आमाउंट था प्लस जो नहीं क्वान्टिटी खरीद है 650 तो 560 प्लस 650 यह हमारी टूटल कॉस्ट बनेगी 560 प्लस 650 यह लेखिए अरे वह तो हमने कर लिया था ठीक है यह देखो चलो 250 युनिट्स अल्रेडी थे 250 और खरीदे जैसे करके हमारी कॉन्टिटी तो आ गई है कितने 500 युनिट्स तो टूटल कॉस्ट को नंबर आफ युनिट्स डिवाइड करो तो कितना हो गया 500 युनिट्स तो इससे आपका अबरेज प्राइस दो निकलके आने अवाल है वह आएगा आपका 2.42 रूपेत्स डिवाइगा बारा सौ दस रूपए लिट्स तेंध मारा को प्लोज कोई दिकन तो नहीं बिलकुछ सिमिलर है जैसे हमने दो और दस मार्च को डील करें उसी समय आपको एक एवरेज प्राइज निया निकालना ही पड़ेगा ठीक है और लास्ट हमारी ट्रांजेक्शन जो बच्ची है वो 20 मार्ज की है उस दिन हम लोग क्या करें कोई रिसीप करें बिल्कुल नहीं सर रिसीप नहीं तो रिसीप में निल इसुझट करें सर कितने यूनिट्स 200 यूनिट्स लास्ट ट्रांजेक्शन के इस मार्च को फॉइन लोग रिसीप करें इसुट वेशा निल्टिप्लाइज प्राइस से तो इसुमें पहले तो कुन्टिटिटी लिख दे जितने इसुट को रहे हैं 2.42 and amount is 484 484 अब इतने हमारे पास उनिट्स पड़े थे 500 जिसमें से 200 उनिट्स के लिए फेक्टरी में भीज दिये गए हैं माल बनने के लिए तो बचा कितना में टीर है हमारे पास सर्फ बचे हमारे पास सिर्फ 300 उनिट्स हागे ना चीक है और मिल्टिप्लाई किस सही बैले सब्सक्राइब क्या है हमारे पास 2.42 तो 300 इंट्व 2.42 और आंसर इस 720 720 तो बस यह आपका वेटेड एवरेस थाल बहुत इंपोर्टेंट है एक्जामिनेशन पॉंट अविव से लीफो फीफो शुडेंट से फिर भी हो जाता है शुडेंट कहते हैं सार लीफो फीफो तो बहुत असान है वेटेंट में confusion होती तो कोई confusion की बात है नहीं वैसे आपको सिर्फ और सिर्फ एक बढ़ी जो concentrate करना है वो इसकी calculation में करना है वो भी बड़ी सिंपल सी कोई दिक्कत नहीं है average price निकाल लेंगे जैसे कोई नई receipt होगी जैसे यहां पर एक बार दुबारा मैं बता रहेता हूं हम लोगों ने एक purchase करी उसका तो पहला ही price दो रुपे यह तो इसके लिए उसका कोई average price नहीं है और commodity एड होने के साथ ही हम एक average price के जलोत हो जाएगी तो वही average price फिर हम लोग बैलन्स में लिखेंगे और अगर कुछ issue भी हो रहा है उसमें से तो वह भी average price से ही multiply होगा ठीक है फिर से कोई नई receipt होगी जैसे 500 रुपे की फिर हम एक नया average price निकालना पड़ा था 2.42 हां के न उसी में से फिर issue भी होगा उसी price के सबसे और balance भी उसी rate के सबसे जाएगा ठीक है students तो यह 5-6 marks का पर topic है normally हमेशा ही पूछा जाते है तो आप इसको जरूर पूरी पर note करें अच्छे से question को जरूर देखें ठीक है students all the very best आप लोग के बहुत काम आने वाले है जहान से पढ़ें बस ठीक है चलिए all the very best students take care bye bye